और अगर ये सरकार अगर सीबीआई के टीम से अगर जांच नहीं करा सकती है तो हम कहना चाहेंगे अब सारे स्कूल कॉलेज विद्यालय को जो है कि शिक्षण संस्थान को बंद कर दीजिए। कॉलेज बंधक बना लिया गया, उसे पांच महिलाएं अभ्यर्थी भी थे जो सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर शाम सात बजे तक बंधक बना लिया गया। जी सर्वप्रथम तमाम मीडिया बंधु को बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। और आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस का उद्देश्य यह है कि वर्तमान समय में झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा विभिन्न परीक्षाओं का संचालित किया जा रहा है और हमने शुरू ही कहा था कि जब तक ठोस रूप से नियोजन नीति लागू नहीं होगा तब तक स्पष्ट रूप से नियुक्ति नहीं दिया जा सकता है। कई सभाओं पर ओपन कैमरा के सामने बोला है, सैकड़ों मीडिया के समक्ष बोला है, लेकिन वर्तमान हेमंत सोरेन की सरकार हमारे बातों को नज़रअंदाज करते हुए, झारखंड के जन भावनाओं को कत्ल करते हुए और राज्य के छात्रों के भविष्य को कुठाराघात करते हुए, अपने सत्ता का धौंस जमाते हुए इन्होंने जबरन एक फर्जी कॉल रिकॉर्डेड सर्वे का हवाला देते हुए इन्होंने परीक्षा लिया। और जिस प्रकार हम लोग ने शुरू ही दावा ठोका था लगातार आंदोलन के दरमियान में कि मुख्यमंत्री घेराव, विधानसभा घेराव, बंदी और इतना बड़ा आंदोलन की अलग झारखंड राज्य का आंदोलन से बड़ा, ये पुलिस रिपोर्ट कहता है कि सबसे ज़्यादा एफआईआर ये तमाम आंदोलन पे हुआ है। लेकिन आज देखिए आपके सामने क्या हश्र चल रहा है। हम कम शब्दों में बताना चाहेंगे कि परीक्षा में क्या गड़बड़ी चल रही है। जैसे जूनियर इंजीनियर की परीक्षा जो बेसब्री से लगातार दो तीन बार दे चुके हैं परीक्षा वहाँ के छात्र, लेकिन बार बार रद्द हो रहा है। और इन लोगों ने सत्ताईस जुलाई को कार्मिक विभाग को आवेदन दिया था कि शुद्ध रूप से टीसीएस आयोन डिजिटल सेंटर परीक्षा केंद्र पर ही परीक्षा का आयोजन किया गया था, पूर्व में किया भी गया था, लेकिन इस बार डमी सेंटरों पर नॉन आयोन डिजिटल सेंटर पर परीक्षा लिया गया। और जो विगत 28 तारीख को जो लिया गया था, जिसका 6 अक्टूबर को वो परीक्षा बिना ठोस कारण बताए रद्द कर दिया गया। अब बताइए क्या छात्र को ठोस जानकारी लेने का भी अधिकार नहीं है? उसके बाद अगर हम बात करें अभी नगर पालिका परीक्षा का, तो यहाँ चाहे जमशेदपुर की बात करें, रांची की बात करें, जमशेदपुर की बात करें, इसमें तो हद पार हो गया है। महोदय, क्लासरूम से आने से पहले सवाल का जो लिफाफा था वो पहले ही खुल चुका था, ये छात्र गवाह है। और परीक्षा हॉल में जब लिफाफा खुला हुआ मिला तब वहीं पे छात्र सवाल भी खड़ा किए। और धनबाद पुटकी आपका डीएवी अलकुशा का अगर हम बात करें तो जो एक कमरा का पूरे के पूरे इक्कीस छात्र ने जब इसका आवाज़ उठाया तो सभी छात्रों को बंधक बना लिया गया। उसे पांच महिलाएं अभ्यर्थी भी थे जो सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर शाम सात बजे तक बंधक बना लिया गया। बीच में कोई ब्रेक नहीं, कोई ब्रेकफास्ट नहीं। उसमें से दो नाबालिग, दोनों दो का बेबी भी था, एक नौ महीना का और एक डेढ़ साल का। बताइए, ये जुदमुहा बच्चों को भी माँ से अलग रख दिया गया बंधक बना करके। और ये तमाम छात्र निर्दोष छात्र थे। उसका गुनाह यही था कि उन्होंने कहा कि यहाँ का ओएमआर सीट पे सीरियल नंबर नहीं है। यहाँ के कुछ कुछ क्वेश्चन बुकलेट नंबर पर पेंसिल, पेन और मार्कर से सीरियल नंबर लिखा गया है और कुछ कुछ में ओएमआर गायब है। फोटोकॉपी के माध्यम से परीक्षा लिया गया था। तात्पर्य यह है कि उसका ओरिजिनल क्वेश्चन बाहर बेच दिया गया होगा। और ये कोई एक सेंटर की बात नहीं है। ये आपका अगर रांची का संत पॉल कॉलेज आपका बहु बाजार की बात करें तो वहाँ का एग्जामिनेशन सुपरिटेंडेंट आयोग का चेयरमैन सेक्रेटरी को आवेदन लिखा है, जांच की मांग किया है। उन्होंने खुद इस बात को स्वीकार किया है कि यहाँ का बुकलेट नंबर पर सीरियल नंबर नहीं था और परीक्षा सेंटर से आने ही आने से पहले ही जो है कि लिफाफा खुल चुका था, सील टूटा हुआ था। उसी प्रकार लैब असिस्टेंट टेक्नीशियन का बात करें तो रेस्पॉन्स की जारी नहीं किया गया है, उसका कटअप जारी नहीं किया गया है, उसका रिजल्ट जारी कर दिया गया। और जब रिजल्ट को देखते हैं तो सिर्फ पाँच डमी सेंटरों से पैंतीस परसेंट से ज़्यादा रिजल्ट जारी किया गया है। इतना बड़ा घोटाला, छात्र तबाह है, परेशान है। इसलिए हम लोग ना चाहते हुए भी आगामी तीन नवंबर दिन शुक्रवार को यही मोराबादी मैदान से महामहिम राज्यपाल के समक्ष राजभवन तक हम लोग न्याय मार्च करते हुए जाएंगे और राजभवन के समक्ष हम लोग महाधरना कर का महाधरना हम लोग करेंगे, जिसपे पूरे राज्य के छात्र आ रहे हैं, जिसका हम लोग एक तरह से हम लोग आवेदन भी दे चुके हैं प्रशासन को, जिसका हम लोग को आदेश भी मिल चुका है। साथ ही साथ तीन तारीख को हम लोग महामहिम राज्यपाल से मिलने के लिए आवेदन दे चुके हैं, जिसका आवेदन का छाया प्रति भी आप देख सकते हैं, जिसका रिक्वेस्ट भी हम लोग किए हैं। महामहिम राज्यपाल से हम लोग मुलाकात करेंगे, शिकायत करेंगे कि झारखंड के छात्रों के साथ किस तरह से अन्याय किया जा रहा है और अगर छात्र इसका आवाज़ उठाते हैं तो उसको बंधक बना दिया जाता है और बंधक बनाने बना करके दूसरा दिन उन तमाम छात्रों पर एफआईआर दर्ज किया जाता है। और ये डीएवी अलकुशा धनबाद पुटकी में किया गया। आज हम ऑन कैमरा रिकॉर्डेड हम मीडिया बंधु के समक्ष हम कहना चाहेंगे कि वो जो सोलह छात्र पे जो एफआईआर हुआ है, हम लोग सभी छात्र लोग उसका मिलजुल कर हम लोग जिम्मा लेते हैं और किसी भी छात्र के साथ अन्याय होने नहीं देंगे। और हम लोग महामहिम से मांग करेंगे कि चाहे जूनियर इंजीनियर कनीय अभियंता परीक्षा में गड़बड़ी का मामला हो या लैब असिस्टेंट टेक्नीशियन में गड़बड़ी का मामला हो या तो आपका नगर पालिका परीक्षा में गड़बड़ी का मामला हो, इसका स्वतंत्र एजेंसी सीबीआई के टीम से इसका जांच किया जाए। और इसको मांग को लेकर के हम लोग आगामी तीन नवंबर को जो हम लोग आंदोलन का ऐलान किए हैं, इसमें पूरे झारखंड प्रदेश के पांचों प्रमंडल के चौबीसों जिले के छात्र बस से, ट्रेन से या अपने अपने व्यवस्था से आ रहे हैं। और हम हम छात्र से कहना भी चाहेंगे कि वर्तमान समय में जो यहाँ की सरकार और यहाँ के आयोग जो रवैया दिखा रही है और जो छात्र परीक्षा लिख रहे हैं, उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा रहा है कि भैया हम खेती बाड़ी करेंगे लेकिन झारखंड का परीक्षा नहीं देंगे। परीक्षा देने का मतलब पॉकेट में पंद्रह बीस लाख होना चाहिए। अगर पंद्रह बीस लाख नहीं है तो परीक्षा दे करके कोई फ़ायदा नहीं है। सच्ची झारखंड का जेपीएससी और JSSC उनका इमेज इस तरीके से इस तरीके से बन गया है। और झारखंड नवनिर्माण का जो लड़ाई चल रहा है, उस नवनिर्माण का लड़ाई में JSSC कार्यालय को साफ करना एक प्रमुख है। जेपीएससी का भ्रष्टाचार कर कचरा को साफ करना एक प्रमुख कार्य है, जिसको हम लोग करेंगे। और तीन तारीख को हम लोग का कार्यक्रम ऐतिहासिक होने वाला है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से मानवाधिकार को भी हम निवेदन करेंगे, स्वतः संज्ञान लेकर के उस सोलह अभ्यर्थी जिन पर एफआईआर दर्ज हुआ है उस पर न्याय करे। और जो दोषी अधिकारी है, जो यहाँ बार बार सेटिंग गेटिंग किया जा रहा है, उस पर जो है कि निष्पक्ष जांच करते हुए कानूनन कार्रवाई किया जाए। और हम दावे के साथ कह सकते हैं, जिस दिन जांच किया जाएगा सीबीआई से, उस दिन क्वेश्चन लीक हर एक परीक्षा का हुआ है, चाहे वो जूनियर इंजीनियर की बात हो, चाहे कनीय अभियंता की बात हो, लैब असिस्टेंट टेक्नीशियन की बात हो, या तो फिर नगर पालिका की बात हो। और हम दावे कर रहे हैं, अगर अभी छात्र एकजुटता दे करके नहीं लड़ेंगे तो सचिवालय जो राज्य का एक बहुत बड़ा परीक्षा होने वाला है, वो एक भी सीट बचने वाला नहीं है। पूरा का पूरा सीट बेच दिया जाएगा, पीजीटी भी खत्म हो जाएगा, रिजल्ट आने के बाद उसका भी पता चलेगा। उत्पाद सिपाही अभी कई अभी विज्ञापन आने वाला है, सभी के सभी परीक्षा पर जो है कि यहाँ धांधली चल रहा है। और ये धांधली जो साठ चालीस नीति के तहत बाहर से जो आ रहे हैं, वो लोग पढ़ के नौकरी नहीं लेना चाहते हैं, इसलिए वो लोग क्वेश्चन खरीद करके सेटिंग गेटिंग करके नौकरी लेना चाहते हैं, जिसका हम लोग तीन तारीख को चट्टानी एकता का परिचय दे करके हम लोग मुंहतोड़ जवाब देंगे। और जब तक स्वतंत्र एजेंसी से जांच का आदेश नहीं आएगा तब तक हम लोग अपना आंदोलन को निरंतर जारी रखेंगे।
अच्छा विभाग ने लेटर जो जारी किया है उसको कैसे?
एसएससी झारखंड कर्मचारी चयन बोर्ड का जो जारी किया गया है, उन्होंने इनकार किया है गड़बड़ी को लेकर के। तो ये जे आयोग के मिली भगत से गड़बड़ी किया जा रहा है तो ये स्वीकार कैसे करेंगे? वो तो इनकार करना स्वाभाविक है। और उनका फिर भी जांच का वो निर्देश दिए हैं, तो जांच कौन करेगा? जांच एक स्वतंत्र इकाई जब तक नहीं करेगा तब तक होने वाला नहीं है। अभी देखिए, पिछला जब जेई का क्वेश्चन लीक हुआ था बीस बीस लाख रुपये पर, या यहाँ के प्रशासन ग्रामीण एसपी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसका पुष्टि किया था। उनका एसआईटी कमेटी गठित हुआ है, लेकिन उसका एसआईटी कमेटी का रिपोर्ट अभी तक जमा नहीं हुआ है। जांच जांच में ही रहता है, इसीलिए स्वतंत्र एजेंसी सीबीआई टीम से ही हम लोग जांच का मांग करते हैं। और जेपीएस जेपीएससी और JSSC, खास करके अभी JSSC से परीक्षा संचालित हुआ था, चल रहा है अभी, और JSSC ने जो एक नोटिस जारी किया है और JSSC अपने आप में सवाल के घेरे पर है, क्योंकि उन्होंने कई ऐसा सेंटर पर जो क्वेश्चन परीक्षा केंद्र पर भेज रहे हैं, वो लिफाफा सेंटर से पहले ही खुला हुआ मिल रहा है, तो उस पर कैसे हम भरोसा कर सकते हैं? उसका बात का कोई वेटेज नहीं है। इसलिए राज्य के आदिवासी मूलवासी पीड़ित छात्र परेशान हैं, हताश हैं, निराश हैं, बार बार कॉल कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, भैया कुछ करिए, अन्यथा हम लोग अब पढ़ाई लिखाई छोड़ करके हम लोग गाय बक, बैल बकरी चराएंगे, खेती बाड़ी करेंगे, लेकिन हम लोग जो है कि परीक्षा का तैयारी नहीं करेंगे। और अगर ये सरकार अगर सीबीआई के टीम से अगर जांच नहीं करा सकती है तो हम कहना चाहेंगे अब सारे स्कूल कॉलेज विद्यालय को जो है कि शिक्षण संस्थान को बंद कर दीजिए, कॉलेज को बंद कर दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है स्कूल कॉलेज का शिक्षण संस्थान का। पढ़ाई करके क्या करेंगे? पढ़ाई करते हैं आगे जा करके एक उम्मीद होगा, एक नौकरी मिलेगा, भविष्य अच्छा होगा। लेकिन आज देख रहे हैं कि परीक्षा से पहले क्वेश्चन बेच दिया जा रहा है, तो क्यों स्कूल, क्यों कॉलेज, क्यों शिक्षण संस्थान, क्यों मास्टर, क्यों प्रोफेसर, सबका सब बंद होना चाहिए। यहाँ का आदिवासी मूलवासी जंगल झाड़ में बैल बकरी जैसा जंगली जानवर जैसा बिताएंगे और क्या करेंगे? एक परीक्षा सही से नहीं हो सकता है। इसीलिए बहुत बड़ा गड़बड़ी है और इसका जांच होना चाहिए।